ये आपका हर्याना प्रदेश, किसानों, जवानों, पहलवानों का प्रदेश है, यहां आकर बहुत खुशी होती है, बहुत गर्व महसूस होता है, दिल्ली तो पास में ही है, आना जाना काफी हो जाता है, मेरे बच्चे गुडगाओं में पढ़े, मेरा अपना भी आनुभव है आपके प्रदेश का, मेरी बेहने बैठी हैं, कुछ सालों पहले, लगबग आठ साल पहले, मेरी बेटी शायद 15-16 साल की थी, तब वो हर्याना प्रदेश के लिए बास्केट बॉल खेली, तो वो भी खेल कूद में तेज है, जब उसको यहाँ आना था, एक कैम्प के लिए, सर्दी का समय था, मैं भेजना चारी थी कि जाए, बाकी बच्चों के साथ अच्छी तरह से खेले, सीखे, तो मैंने का मैं छोड़ा आती हूँ, मैं यहाँ आई, सोनेपत के पास एक जगे थी, जहाँ पे स्कूल में कैम्प था, कोचिंग का कैम्प था, तो सुबह छोड़ना था, और शाम को बेटी को घर ले जाना था, तो मैंने सोचा, अगर मैं कैम्प में जाऊंगी, तो सब को पता चलेगा कि यह किसकी बेटी है, तो मैंने सोचा कि इस से अच्छा, मैं थोड़ा दूर उसको छोड़ देती हूँ, और वो चली जाएगी, और शाम को मैं आके ले लूँगी, तो किसी को पता नहीं चलेगा कि मेरी बेटी है, सब की तरह समान तरह से उसके साथ विवार होगा, तो मैंने बेटी को छोड़ दिया, सुबह, पाठशाला में, यहां सोनेपत के पास एक सरकारी पाठशाला थी शायद, और मैंने सुरक्षा कर्मियों को कहा, कि अपनी गाड़ी हम किसी खेट के पास लगा देते हैं, गाड़ी में रुक जाएंगे पूरे दिन, तो बैठी थी मैं गाड़ी में, कुछ एक दो किलो मीटर दूर था पाठशाला से, और मैंने खेटों में देखा, कि एक दादा जी खेट में काम कर रहे हैं, तो मैंने सुरक्षा कर्मियों को कहा, आप यहीं ठहरो, मैं जाके ज़रा बात करती हूँ, मैं चली गई खेट में, मैं चली गई खेट में उनसे बात करने के लिए, उन्होंने मुझे पैस जाना नहीं, सुरक्षा कर्मी दूर थे, बात चीत हुई, मैंने का मुझे सिखा दीजिए, कटाई करना, कटाई कर रहे थे, तो थोड़ा सिखाया मुझे, थोड़ी सी कटाई मैंने उनके साथ कर ली उन्होंने सोचा होगा ये शहर की लड़की है, ठक गही होगी धूप बहुत है, तो कहा कि बेटा घर चलो मेरे साथ, घर में चाय पिलाएंगे, थोड़ा सा आराम कर लेना, मुझे भी लगा कि पूरे दिन इंतजार करना है, तो चलो इनी के घर चले जाती हूँ, दादु मुझे के साथ चली जाओंगी, वही बैठ जाओंगी, पूरा दिन इंतजार करना है मुझे, तो दादु के साथ मैं घर चली गई, मुझे घर ले गए अपने, घर में दादी जी थी, चोटे-चोटे बच्चे थे, बहुए थी, मुझे खाना खिलाया, पराठे बनाएं, च जानते नहीं थे, अपने परिवार समान घर ले गए, अपनाया, मुझे भी बहुत अच्छा लगा, खूब बाते हुई, कि किस तरह से क्या करते हैं, क्या होता है, अपना जीवन कैसे गुजारते हैं, तब ही चार-पांच घंटे बीट गए, मुझे पता भी नहीं चला, च आप तो प्रि Yanka हैं, तो अब मैं भी, मैंने कहा नहीं था हूं, अचनक मुझे लगा, मैंने कहा हाँ, तो फिर तो सबने और भी गले लगाया, और फिर दादी जी की कि बात की, पिता जी की बात की और हमारी एक दोस्ती हो गई, देकी 8 से 10 साल बीट गए हैं, जब-जब मे कभी मेरे घर भी आते हैं, जब जब मेरे घर आए, तब कभी खाली हाथ नहीं आए, दन्ना लाए, घी लाए, बच्चों के लिए कुछ न कुछ लाए, कपड़े लाए, और दादी जी सीधी मेरे सीधे मेरी रसोही में गई, और पराठे बनाने लग गई सब के लिए, खाना तो एक अपना पन जो था, वो एक दम बन गया, और मुझे अकसर लगता है कि यही है हर्याना, यही है हर्याना की जनता, यही है आपकी संस्क्रिटी, यही है आपके संस्कार, और एक और बात बता देती हूं, कि outra सालों में मेरे से एक चीजिज नहीं मंगी, कुछ भी सकते थे जब हमारी सरकार थी केंद्र में तो ठीक है लेकिन सरकार न होते हुए भी कुछ भी मांग सकते थे नौकरी दिलवादो एक काम करा तो कुछ नहीं मांगा आज तक मेरे से सिर्फ मुझे प्रेम दिया है और मैं समझती हूं हमेशा कि जो आपका प्रदेश है और मेरा परिवार है उसके बीच जो रिष्ता रहा है उसी का प्रतीक यह मेरा एक छोटा सा रिष्ता जो इस एक परिवार के साथ है वो है